नमस्कार मेरा नाम ग्यानिक श्वर है और आप देख रहे हैं लाइव सिटिस मेरे साथ नियूज रूम में है देव प्रकास सिंग साहब पटना हाई कोट के एड़ वोकेट स्वागत है देव प्रकास यहाँ सुप्रीम कोट ने एक बड़ा फैसला सुनाया संभिधान पीठ पांच जोगी फीठ ने और भातिय सम्मिधान में जो प्राबधान है उसे सिठल किया और नए नियम गरे और अब तो ऐसा लग रहा है कि तलाक कितने कितने साल मुकदमे चलते थे साधी हो गई पती पतनी में विवाद हो गया लेकिन मुकदमा घसीता रहता था घसीता रहत लेकिन सुप्रीम कोट ने कहा कि दिखी जब मिया वीवी दोनों एक दूसरे को छोने को तयार है तो देर करने की जूरत क्या है दे दीजे तलाक तो क्या अब फटा-फट तलाक हो जाएगा कोई वक्त नहीं लेगा और जो आपस में जगर रहे हैं अलग रहना चाहते हैं व जब दोनों पक्ष पती और पतनी लिख करके आपसी सहमती दे रहते हैं हिंदू मेरेज एक्ट के सेक्शन थार्टिन बी में वह इसे हालात में भी एक नियम लगा हुआ हुआ है कि फर्स्ट मोसन अगर होगा मोसन में सो फर्स्ट अप्लिकेशन जब फाइल करेंगे ये कहा हिंदू मेरेज में क्या माना गया है कि मेरेज दो आत्माओं का मिलन है जन्म जन्मांतर तक साथ लोग रहते हैं इसका केवल एक दाहिक पक्षी नहीं है प्रोक्रियेशन ही नहीं पक्ष है इसका पक्ष एक धार्मिक पक्ष भी है कि दो बेक्ती साथ भगवान के हां से एक दो हो रहा है कि यह बर्महल हो रहा है और ऐसा हो रहा है कि 40-50 percent marriage ब्रेक कर रहे हैं जो नहीं marriage बन रहे हैं चुछ कि एक बात यह आई है कि लर्कियों को पढ़ाया जा रहा है लर्कियां एकनोमिकली डिपेंडेंट हो रही है और पुर्स मानसिकता जो है रूल करने का सासन करन बनाए पती की सेवा करे घर की सफाई करे जो अब करने को तयार नहीं है इन हालात में पलस उसमें और भी बहुत सारे कारण हो रहे हैं कहीं कहीं तो और बेरिंग भी हो जा रही है इस बात को जिस कारण से फैमली डिसकॉर्ड हो रहा है में एक से संब्सक्राइब हो या था हो रहा हो रहा है कि क्या होता है कि मामला है कि विबत में लेकिन हो तो नहीं लेकिन और तो ठीक है लेकिन में आपकी सहांपनी होता हूं कि आपने कhi 50 परसेंट, फोटी परसेंट मेरेजिस तूट रहे हैं लेकिन अब भी भारतिय बिवाह की एक मानेता है और उसे स्थापित रखते हैं लोग लेकिन जैसा आपने कहा कि फैमिली कोट में और आपने कहा कुलिंग परिया च्छा महीना कि जैसे हमने एप्लिकेशन फाइल किया तो प्राबधान है शुरू में कोई मध्यस्ता करने की बात होगी दोनों को मिलने मिला के बैठा के बात किया जाएगा कि क्या कोई संभाव ना है किस मेरेज को ब्रेक करने से रोका जा सकता है अगर आप नहीं कहें दोनों सुरू में कंसेंट डाल दिये तो इससे हालात में भी कहता है कि उसके बीच में आपको आ जाएगा वो डिस्प्यूट में एलिमोनी आ जाएगा मेंटि मेंटिनेंस आ जाएगा बच्चे अगर हुए है तो बच्चा का कस्टडी किसके पास रह अगर आप सहमती से कर दिये तो बहुत अच्छी बात है करना जाएगा तो सेट्लमेंट ही करते हैं हापस में अगर आपसी सहमती से दोनों आदमें सहमत हो गए तब तो ठीक है नहीं सहमत हुए तो कोट करेगी बाद डिसाइट नहीं अब यह हमें बताईए और यह तीनों चीज़ पती पतनी ने डिसाइट कर लिया लूँनी भी डिसाइट कर लिया संपती का बतवारा भी कर लिया बच्चों के बारे में फैसला कर लिया उसके बाद उन्होंने तलाक किया जी दायर की तो आज सुप्रिम कोट ने जो कहा है उसके मताबिक क्या पटापट हो जाग है कि वो कानून हो गया और पूरे देश में लागू हो गया अब वो ऐसी बाते हैं जज को कहा गया है जो जज बैठेंगे फैमिली कोट में वो अपने बिवेक आधिकार में यह निरनेले इन बातों को देखते हुए इन बातों को देखते हुए और इस संभावना को भी देख है नहीं जा सकता है अब टूटना ही टूटना है रख बचा के रखेंगे और गलत फलत केस आप मुकदमा आपस होते रहेंगे और रंजी से बढ़ता रहेगा और उनलों का जीबन नरक बनता रहेगा तो इससे किसमें जज को भी वेकातिकार दिया गया है कि आप जो कूलिं का जरुआत नहीं है यह पहले भी हुसना हुआ था आपको वो अमरदीप वाले केस में हमें याद है कि ये लेकिन आज तो समीधान पीट का फैसला हो गया ना आज तो समीधान पीट का पहले वह भी लागव हुआ सब्सक्राइब सब्सक्राइब सम्हारा अब नहीं जा सकता है कि मैरे किसी हारत में बचाएब उसे केस में समय के बरबादी ने करें और आप उसी जो बैमनस है जो रंजिस है उसको बढ़ाते रहें केस में कदमा होता रहे साथ में एक चीज और भी कह दिया का वह इस केस में रीट या सुप्रीम गूर्ट में 32 में जाकर कि आप लोग नहीं आईए आप लोग वहीं जल्टिस फैसला करम खतम करिए नहीं एक बात मैं समझना चाहता हूँ जो आपने कहा बच्चों की बात करी अब वैसी दम पत्ती जिनके बच्चे हैं ही नहीं साधी के कुछ साल ही हुए है या किसी का बात खतम होगे हाँ वहाँ के बाल एलिमोनी और मेंटेनस की बात होगी के बाल एलिमोनी और मेंटेनस की मेंटेनस का क्या आशकल नियम कानून क्या है अगर लरकी खुद अर्ण कर रही है जे अच्छी कमाई कर रही है माले ये पती का सेल लिए एक लाक रुपया है और पत्नी की सेल लिए बीस जाद है तब तो होगा तब तो मैं इंतर्फ देना पड़ेगा जे अगर माली एक उनकी अच्छी खासी पती पत्नी आई एसाई पेस हापस में हैं आई टी के इंजिनिय नहीं और बहुत महिला है तो उसक्छा से छोर भी देती हैं हमें मैंटनेंस नहीं चाहिए भाई हमें 37 जीवन जीने दो आपकम सकम हम अलग रहना चाहते हैं तो अलग हो भी जाती है इसे केस में अच्छा एक बात और बताई आपने इसी बात कही कि डाइबोर्स पेटिसन या उसमें और और पर मुहर लगाएगा तो ये जो करिमनल कैसे जो डायर किये गए हैं पहले क्या उनका भी निप्टारा होजाएगा इसमें भी शुला नामा होजाएं-पहिं नहीं है डाइबोर्स नहीं हो, डिख्लेयर कर दिया जाएगी, द्ख्लेयर कर तो बाकी खतम हो जाएगी, बन्हां दोमेडिक भायलेंस, टो क्रिम्नल एक्ट हो गया हो, तो falseisen IS क्रिमिल भी है, इस में भी आपको ब्रटवारा जमीन गया है आपको फोड़ नाइंटीएट जो फोड़ नाइटी सेवन था इसले गया कि विवाही तर समंध को उसने गलत नहीं माना लेकिन यहां जो हिंदू मेरे जैक्ट में जो सेक्शन थर्टीन है वहां छोड़े हुए है अगर कोई पती पत्नी है साबित कर दे हमारा पती द सुप्रीम कोल का फैसला आया है इसके बाद वैसे लोग दो तलाग चाहते हैं उन्हें कितनी रहात मिली है समय कम लगेगा कैसे फटापट होगा और किन चीजों की तयारी कर आप जाएंगे तो तलाग जली मिल जाएगा लेकिन एक नेक सला यदि आपने साधी की है साथ फे इत्रबंधन है आप देखते रही है लाइफ श्रीज को यदि अब तक आपने हमारे यूटूब चैनल लाइफ श्रीज को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लिजेगा और यदि इस वीडियो को आप फेस्बूक पेस के मादने हमसे देखे तो पेस को लाइक किजि कि अब तो पर भी मैं फोलोगी है दंडे बात